गाइस, एक फ्रेज होती है on the top of the world. It means to be very happy, मतलब बहुत ज़्यादा खुश होना, या फिर आप बोल सकते हैं किसी चीज़ के लिए या फिर किसी पर्सन के लिए हद से ज़्यादा खुश होना। जैसे अगर मैं एग्जांपल्स के बारे में बात करूं, when I bought new bike with my money I was on the top of the world. मतलब जब मैंने अपने पैसों की नई बाइक ख़रीदी तो मैं बहुत ज़्यादा खुश था या फिर मैं हद से ज़्यादा खुश था। When I bought new bike with my money I was on the top of the world. एक और एग्जाम्पल है, players were feeling on the top of the world after winning the match. मतलब मैच को जीतने के बाद प्लेयर्स जो थे उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी महसूस हो रही थी। Players were feeling on the top of the world after winning the match. अगला हमारा एक वर्ड है अनग्रेटफुल। इसका मतलब होता है किसी का उपकार या फिर किसी का एहसान ना मानने वाला एक ऐसा पर्सन, या फिर सिंपल आप बोल सकते हैं एहसान फरामोश। For example, I will not do his work, he is such a rude and ungrateful person. इसका मतलब ये हुआ मैं उसका काम नहीं करूँगा, वो सच में एक अशिष्ट और एहसान फरामोश इंसान है। I will not do his work, he is such a rude and ungrateful person. एक और एग्जाम्पल है, I don't want to stay by that ungrateful person. मतलब मैं उस जैसे एक एहसान फरामोश इंसान का साथ नहीं देना चाहता। I don't want to stand by that ungrateful person. अगला हमारा वर्ड है stern. It means very serious, मतलब बहुत ज़्यादा गंभीर होना या फिर सख्त होना या फिर कठोर होना। जैसे एग्जांपल है, don't be so stern with your kids. मतलब अपने बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा सख्त मत बनो। Don't be so stern with your kids. एक और एग्जाम्पल है, my father is very stern about table manners. तो गाइज़ पहले मैं आपको बता देता हूँ टेबल मैनर्स होते क्या हैं। टेबल मैनर्स कुछ ऐसे रूल्स होते हैं जो डिनर टेबल पर खाना खाते समय हम फॉलो करते हैं। मतलब किस तरह से खाना खाना है, किस तरह से पानी पीना है, किस तरह से मोबाइल यूज़ नहीं करना है, या फिर बर्तन को किस तरीके से पकड़ना है, मतलब गंदगी नहीं करनी है, अपनी एल्बो को टेबल पर नहीं रखना है। इस तरह के कुछ रूल्स होते हैं, उन्हें हम खाना खाते समय डिनर टेबल पर फॉलो करते हैं, तो उन्हें टेबल मैनर्स कहा जाता है। तो इस लाइन का मतलब ये होगा कि मेरे जो पापा हैं वो टेबल मैनर्स के लिए, उन सभी रूल्स के लिए बहुत ज़्यादा सख्त हैं या फिर उन सभी चीज़ों के लिए गंभीर हैं। My father is very stern about table manners. इसी का ऑपोजिट एक वर्ड है लीनियंट। इट मीन्स माइल्ड, मतलब बहुत ज़्यादा नरम या फिर सौम्य। जैसे एग्जांपल है, something is fishy, he is very lenient while talking to her. मतलब दाल में कुछ काला है, उससे बात करते समय वो बहुत ज़्यादा नरम है।
Something is fishy, he is very lenient while talking to her. One more example, try to be lenient while talking to your kids. मतलब अपने बच्चों के साथ बात करते समय नरम होने की कोशिश करो, मतलब ज़्यादा सख्त होने की कोशिश मत करो। Try to be lenient while talking to your kids. Next हमारी एक फ्रेज है here and now. It means at the present time, मतलब ठीक अभी। जैसे एग्जांपल है, it's very important to go back home here and now, मतलब ठीक अभी घर वापस जाना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। It's very important to go back home here and now. एक और एग्जाम्पल है, she needs a glass of turmeric milk here and now, मतलब उसे अभी एक हल्दी वाले दूध के ग्लास की ज़रूरत है। She needs a glass of turmeric milk here and now. Next हमारा एक वर्ड है अमेज। इसका मतलब है किसी को आश्चर्यचकित कर देना या फिर किसी को अचंभित कर देना या फिर किसी को हैरान कर देना। जैसे एग्जाम्पल है, you finished my work in an hour, you amazed me, मतलब तुमने मेरा काम एक घंटे में निपटा दिया, तुमने मुझे इससे हैरान कर दिया। You finished my work in an hour, you amazed me. एक और एग्जाम्पल है, I am amazed by the way of speaking of a little girl, मतलब एक छोटी बच्ची के बोलने के तरीके से मैं बहुत ज़्यादा अचंभित हूँ। I am amazed by the way of speaking of a little girl. अगला हमारा वर्ड है टैकल, मतलब किसी चीज़ का सामना करना या फिर किसी पर्सन का सामना करना या फिर उससे निपटना। जैसे एग्जाम्पल है, could you please tell me the way of tackling this problem, मतलब कृपया क्या आप इस परेशानी का सामना करने का तरीका मुझे बता सकते हो। Could you please tell me the way of tackling this problem. एक और एग्जाम्पल है, it depends on you how you tackle the problem, मतलब ये सब तुम पर निर्भर है कि तुम इस परेशानी का कैसे सामना करते हो या फिर इस परेशानी से कैसे निपटते हो। It depends on you how you tackle the problem. अगला हमारा वर्ड है इन्फ्लेटेबल, मतलब एक ऐसी वस्तु जिसमें हवा भरी जा सके या फिर आप बोल सकते हैं सिंपली हवा वाली वस्तु, तो उसको हम बोल सकते हैं इन्फ्लेटेबल। जैसे एग्जांपल्स हैं, the tyres of my bicycle are not inflatable, मतलब मेरी एक ऐसी साइकिल है जिसके टायर में हवा भरी नहीं जाती है, मतलब हवा भरी नहीं सकते उन टायरों में, तो वो इन्फ्लेटेबल हैं। The tyres of my bicycle are not inflatable. एक और एग्जाम्पल है, this balloon is inflatable, blow it hard, मतलब ये जो गुब्बारा है इसमें हवा भरी जा सकती है, तो आप किसी से बोल रहे हो कि तेज़ फूंक मारो, थोड़ी जान लगाकर फूंक मारो। This balloon is inflatable, blow it hard.
अगला हमारा वर्ड है डोमिनेट, मतलब किसी पर हावी हो जाना या फिर किसी पर अपना अधिकार जमाना। जैसे एग्जांपल है her husband tries to dominate her, मतलब उसका जो हस्बैंड है उस पर अपना अधिकार जमाने की कोशिश करता है या फिर उस पर हावी होने की कोशिश करता है। Her husband tries to dominate her. एक और एग्जाम्पल है my loud voice totally dominated the conversation, मतलब जो बातचीत हो रही थी उस बातचीत पर मेरी तेज आवाज़ पूरी तरह से हावी हो चुकी थी। मतलब जब मैंने तेज़ बोला तो सब चुप हो गए थे, तो मेरी तेज़ आवाज़ ने बातचीत पर अपना अधिकार जमा लिया। My loud voice totally dominated the conversation. Next हमारी एक फ्रेज़ है nine times out of ten. इसको हम उस सेंस में बोलते हैं जब हमें बोलना होता है लगभग हमेशा। जैसे अगर मैं बोलूँ nine times out of ten you betray my trust, मतलब लगभग हमेशा तुम मेरे भरोसे को तोड़ देते हो या फिर मेरे विश्वास को तोड़ देते हो। Nine times out of ten you betray my trust. एक और एग्जाम्पल है you solve my problems in a jiffy nine times out of ten, मतलब लगभग हमेशा तुम मेरी परेशानियों को चुटकियों में सुलझा देते हो। You solve my problems in a jiffy nine times out of ten. हमारा नेक्स्ट वर्ड है fragile. It means something is there that is not strong और you can say that is easily breakable. मतलब कोई चीज़ है जो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है या फिर नाजुक है या फिर आप बोल सकते हैं दुर्बल है, तो उस टाइम पर बोल सकते हैं कि वो फ्रेजाइल है। जैसे एग्जांपल है she has got a fragile heart because she gets scared easily, मतलब उसका सच में एक नाजुक दिल है या फिर कमज़ोर दिल है क्योंकि वो आसानी से डर जाती है। She has got a fragile heart because she gets scared easily. एक और एग्जांपल है be careful while holding this thin glass, it's very fragile, मतलब इस पतले से ग्लास को पकड़ते समय सावधान रहो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा नाजुक है या फिर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। Be careful while holding this thin glass, it's very fragile. और नेक्स्ट वर्ड इज़ इंडिग्नेंट, मतलब कोई पर्सन है जो बहुत ज़्यादा गुस्सैल है, मतलब क्रोधित है, उसे बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, तो ऐसे पर्सन के लिए हम बोल सकते हैं कि वो इंडिग्नेंट है। जैसे एग्जांपल है she became very indignant when I denied to go for shopping with her, मतलब वो बहुत ज़्यादा क्रोधित हो गई थी जब मैंने उसके साथ शॉपिंग पर जाने के लिए मना किया। She became very indignant when I denied to go for shopping with her. एक और एग्जाम्पल है why do you always give me an indignant look, मतलब तुम हमेशा मुझे गुस्से भरी निगाहों से क्यों देखते हो। Why do you always give me an indignant look.
अगली हमारी एक फ्रेजल वर्ब है लिव इट अप. इसको हम उस सेंस में बोलते हैं जब हमें बोलना होता है ज़िंदगी का भरपूर आनंद लेना, मतलब शान से रहना, while spending a lot of money, मतलब बहुत सारे पैसे उड़ाते हुए, बहुत सारे पैसे खर्च करते हुए शान से रहना या फिर ज़िंदगी का पूरा मज़ा लेना, तो उस सेंस में हम बोल सकते हैं लिव इट अप। जैसे एग्जांपल है I live it up with my friends the day I get salary, मतलब जिस दिन मेरी सैलरी आती है तो मैं अपने दोस्तों के साथ शान से जीता हूँ, मतलब बहुत सारे पैसे उड़ाकर, बहुत सारे पैसे खर्च करके भरपूर आनंद लेता हूँ। I live it up with my friends the day I get salary. एक और एग्जाम्पल है let's go to Goa for a week and live it up, मतलब एक हफ्ते के लिए चलो गोवा चलते हैं और शान से जीते हैं या फिर भरपूर आनंद लेते हैं। Let's go to Goa for a week and live it up. Next एक फ्रेजल वर्ब है wring out. It means squeeze and twist something, मतलब किसी चीज़ को निचोड़ना। जैसे एग्जांपल है wring out the shirt before hanging it, मतलब शर्ट को टांगने से पहले इसे निचोड़ लो। Wring out the shirt before hanging it. एक और एग्जांपल है wring out the towel after using it, मतलब आप किसी से बोल रहे हो टावल को यूज़ करने के बाद इसे निचोड़ लेना। Wring out the towel after using it. अगला हमारा वर्ड है लिटरली, मतलब सचमुच या फिर सही में। जैसे एग्जांपल है she literally had heart attack when she saw him with another girl, जब उसने उसे दूसरी लड़की के साथ देखा तो उसे सच में हार्ट अटैक आ गया था। She literally had a heart attack when she saw him with another girl. Guys इसी वर्ड को इस सेंस में भी बहुत बार यूज़ करते हुए देखा गया है। जैसे एग्जांपल है I just said it, I didn't mean it literally, मतलब जो मैंने कह दिया वो बस कह दिया, मेरा ये मेरा ये सच में कहने का मतलब नहीं था, मतलब जो भी आप सोच रहे हो वैसा कहने का मेरा मतलब नहीं था, मैंने बस इसे कह दिया। I just said it, I didn't mean it literally. So that's it guys for this video. Guys आपके लिए दो phrases हैं। First one is nine times out of ten and second one is on the top of the world. इन दोनों phrases को मैंने इसी वीडियो में लिया है, तो मैं चाहता हूं कि इन दोनों के ऊपर अपने खुद के एक एक sentences बनाकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और वीडियो कैसी लगी या फिर आपके कोई भी डाउट्स हैं तो उनको भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि मैं उन पर वीडियोस बनाकर आपके डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूं। और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.